वीडियो में हम बात करेंगे मिडवल history के टेस्ट के बारे में। देखेंगे कि महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन लेके आए हूँ, इससे आप अपना आकलन भी कर सकते हैं कि आपको कितनी नॉलेज है, आप अपने आप की तैयारी कैसी चल रही है। तो क्वेश्चन नंबर एक से शुरुआत करेंगे कि राजा भोज ने शासन किया था, तो राजा भोज ने कहाँ शासन किया था? धार पर। क्वेश्चन नंबर एक का जो है वो बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर दो की तरफ आएंगे। मध्यकालीन भारत में आर्थिक इतिहास के संदर्भ में शब्द अरघट्टा किसे निरूपित किया जाता है? तो अब अरघट्टा किसके लिए है? तो याद रखिएगा इसमें भूमि की सिंचाई के लिए प्रयुक्त जलचक्र जो होता था उसको अरघट्टा बोलते थे। क्वेश्चन नंबर दो का जो है वो सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ आएंगे। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर तीन, इनमें से कौन गजनी वंश का संस्थापक था? तो इसका आंसर हो जाएगा सुबुक्तगीन, याद रखिएगा। इसमें देखिए अलग अलग तरीके के प्रश्न आते हैं, इन सबको आप याद रखिए। क्वेश्चन नंबर तीन का सी ऑप्शन सही। वह कौन सा चोल राजा था? क्वेश्चन नंबर चार है, वह कौन सा चोल राजा था जिसने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और सिंघल राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह भी कराया? तो क्वेश्चन नंबर चार का जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए, कुलोतुंग प्रथम, ये ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ आएंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन रामायण का या रामावतारम का लेखक है? तो कौन है? क्वेश्चन नंबर पाँच का जो है ये कौन सा सही हो जाएगा? कंबन, ये आंसर सही, कंबन, मतलब ए वाला ऑप्शन जो है इसका सही है। क्वेश्चन नंबर छः की तरफ आएंगे। क्वेश्चन नंबर छः, किस शासक के बारे में कहा जाता है कि उसने भूमि कर को उत्पादन के पचास प्रतिशत तक कर कर दिया था? तो मतलब कि जो भूमि कर था कितना कर दिया था? पचास परसेंट तक कर दिया था। तो क्वेश्चन नंबर छः का जो है वो कौन सा सही हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी, ये क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन सही है, अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर सात की तरफ आएंगे। होली त्यौहार के सार्वजनिक उत्सव में भाग लेने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो क्वेश्चन नंबर सात की बात करेंगे तो कौन था? एम बी टी मोहम्मद बिन तुगलक था। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक, सी ऑप्शन सही। क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ आएंगे। दिल्ली के किस सुल्तान ने इस उद्देश्य से एक अनुवाद विभाग की स्थापना की कि उससे दोनों संप्रदाय के लोगों में एक दूसरे के विचारों की समझ बेहतर हो सके? तो आठ का जो है वो कौन सा सही हो जाएगा? डी सही हो जाएगा, फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, डी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ आएंगे। तैमूर के आक्रमण के बाद भारत पर किस वंश का राज्य स्थापित हुआ? तो इसको बताइए आप। क्वेश्चन नंबर नौ का जो है वो कौन सही हो जाएगा? आप जानिए ना तैमूर के बाद कौन है? सैयद वंश स्थापित हुआ था। नौ का जो है वो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस की तरफ आएंगे। निम्न सल्तनत शासकों में कौन से अफगान वंश के थे? तो अफगान कौन थे? ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, लोदी जो थे वो अफगान थे, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ आएंगे। दस्तार बंदगान कौन कहलाते थे? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो है वो उलेमा कहलाते थे, डी ऑप्शन सही है।
डी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ आएंगे। दिल्ली का वह सुल्तान जिसने अपने संस्मरण लिखे, तो दिल्ली के किस सुल्तान ने अपने संस्मरण लिखे थे? तो इसका जो आंसर जो होगा वो सही हो जाएगा, कौन था? फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर बारह का जो है वो डी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ हम आएंगे तो क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित सुल्तानों में से किसके दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? तो गुलाम किसके दरबार में सबसे ज़्यादा थे? तो वो कौन था? फिरोज शाह तुगलक था। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ आएंगे। घोड़े के नाल के आकार के मेहराब सर्वप्रथम प्रयोग में लाए गए, तो कहाँ लाए गए? अलाई दरवाज़ा में। क्वेश्चन नंबर चार चौदह का जो है वो सी सही है, दिल्ली में, अलाई, अलाई दरवाज़ा में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ आएंगे। भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो ये प्रश्न आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो है वो बी सही है, जहांगीर, जहांगीर के समकालीन थे। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कबीर और धर्मदास के मध्य संवादों के संकलन का शीर्षक क्या है? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का जो है वो कौन सा सही हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सोलह का जो है वो बी सही है, अमर मूल। याद रखिएगा अमर मूल है। क्वेश्चन नंबर सोलह का जो है वो बी सही है, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ आएंगे। कामरूप में वैष्णव धर्म को किसने लोकप्रिय बनाया? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो है वो कौन सा सही हो जाएगा, बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो है वो डी सही है, शंकर देव। डी जो है शंकर देव सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ आएंगे। बहमनी राज्य की प्रथम राजधानी निम्न में से कौन सी थी? तो बहमनी राज्य की प्रथम राजधानी निम्न में से कौन सी थी? तो वो थी दौलताबाद। क्वेश्चन नंबर सी अठारह का जो है वो सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का है, जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो है वो कौन से हो जाएगा? ये सही हो जाएगा हुसैन शाह। ये सरकी वंश के हैं सारे, तो ये ये सही हो जाएगा। तो आपको पता है कि सबसे पहला था मुबारक, फिर इब्राहिम था, फिर महमूद था, फिर मोहम्मद था, फिर उसके बाद हुसैन था। ये इतने सारे हुए हैं, मुबारक, इब्राहिम, महमूद, मोहम्मद, हुसैन। तो हुसैन जो था वो सबसे आखिरी था। तो ये हुसैन सही सरकी वंश के थे, यानी ना सरकी वंश मलिक सरवर ने स्थापित किया था जौनपुर में। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो है वो ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, हुसैन शाह। ये आया हुआ है प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर बीस है, विजयनगर शास विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था? तो किसने भेजा था? क्वेश्चन नंबर बीस का जो है वो कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? तो इसका उत्तर सही हो जाएगा बी, बुक्का फर्स्ट। बुक्का फर्स्ट ने भेजा था।
तो ये important है क्वेश्चन बीस का। बाकी जैसे ancient history की आ चुकी है, मेडुअल history की आज हो गई, इसके बाद हम बात करेंगे मॉडर्न history की जो टेस्ट सीरीज आएगी। मॉडर्न history की आप लोग देखिएगा, मॉडर्न history के बाद में इन्वायरमेंट की आएगी, उसके बाद यूपी स्पेशल की भी आएगी, पॉलिटी की भी आएगी, इकोनॉमिक्स की आएगी, एग्रीकल्चर की भी आएगी और पॉपुलेशन जनसंख्या की भी आएगी। ये सारे सब्जेक्ट जो होंगे वो इसमें कवर किए जाएंगे, आप लोग इसको जरूर देखिएगा। आने वाले समय में सारी टेस्ट सीरीज आएंगी। बाकी आने वाले समय में जैसे करंट अफेयर की वीडियो आएंगी, करंट अफेयर्स भी शुरू किया जाएगा। करंट अफेयर के साथ साथ में करंट अफेयर के वो तो टॉपिक वो भी कैसा होगा, साप्ताहिक होगा, साप्ताहिक होगा। इसके साथ साथ करंट अफेयर के साथ साथ क्या होगा, करंट अफेयर के साथ साप्ताहिक करंट अफेयर के साथ में इसके हम क्वेश्चन आंसर भी लेकर के आएंगे, जो वीडियो आएगी उसके क्वेश्चन आंसर भी होंगे। इसके बाद इस करंट अफेयर के साथ साथ में जो जो भी मतलब कि टॉपिक ऐसे रहेंगे जो वाइट बोर्ड के अलावा जो फैक्ट बेस हैं, तो फैक्ट बेस्ड वीडियो भी आएंगे। और कुछ जो मिसलेनियस या विविध टाइप के प्रश्न होते हैं, निम्न में से कौन सबसे ऊंचा, सबसे बड़ा, इस तरीके के जो आता है, इस तरीके के जो प्रश्न होंगे, प्रमुख एजेंसियां और प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संस्थान, किस देश का मुख्यालय कहाँ है, कौन सा खेल किससे संबंधित है, इस तरीके के जो वीडियो होते हैं वो भी लेकर के आएंगे। वो एग्जाम के पास जैसे हो जाएगा वो लेके आएंगे। और बाकी एक चीज़ और शुरू की जाएगी, मैं लेके आऊँगा पीसीएस और आर ओ आर ओ के previous year question paper, previous question जो भी आए मतलब कि पेपर में पेपर वाइज 2016, 17, 18, 19, 20 इस तरीके से जो भी एग्जाम में से आर ओ आर ओ का 16 वाला हुआ, उसके बाद 17 हुआ, उसके बाद में 16 वाला दोबारा हुआ, फिर 21 वाला हुआ, इस तरीके से। और इसके बाद जो 24 में होकर के जो कैंसिल हो गया वो, ये सारे एग्जाम इन सबको मैं ले करके आऊँगा आपके लिए। इनके पेपर करंट अफेयर को छोड़ देंगे क्योंकि करंट अफेयर एग्जाम के पर्पज़ से पुराना करंट अफेयर important नहीं रहेगा, इसलिए उसको छोड़ देंगे। बाकी के सारे प्रश्नों को मैं लेकर के आऊँगा। तो जल्दी वो सीरीज आने वाली है, तो आप लोग उसको भी देखिएगा। तो आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा है। और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा वो मॉडर्न history, आधुनिक इतिहास के ऊपर होगा। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।